वीकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाली कूबरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तक कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट तब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डाउन ये एक होलिवड की थ्रिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत अच्छे ट्विस्ट आते हैं और एंडिंग भी बहुत अच्छी है तो अंतक इस वीडियो को ज़रू देखिएगा अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन गैरेक्टर जैनिफर को ओफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी वो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाज़े से उन्होंने ब्रेक अप कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बारे में वो एक इमेल लिखती है पर इसे सेंड नहीं करती है क्योंकि ये एक सप्राइस था नेकसीन में हम हमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है जिसका नाम है गाय ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था ये दोनों अलग-अलग फ्लोर उपर एक ही लिफ्ट में चड़े गाय जेनिफर से मिलते उसे कमफटेवल फिल कराने के लिए जोक स्वगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तभी अचानक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं करा था इन्होंने अलाम विगरा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी वक नहीं करा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरी को नोटिस किया कैमेरी में वे विगरा करते हैं पर दूसरी साइट पर कोई भी नहीं था ये phone करकर किसी के help मांग सकते थे पर range भी नहीं आ रही थी अब इस lift में ये 5 दिनों के लिए trapped है Friday, Saturday, Sunday और 2 दिन की छुटी थी गाय ने Jennifer को कहा कि मैंने अभी-अभी इस building में job join किया है उसे इस lift के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है Jennifer ने का आकी कभी-कभी ये lift आवाज करती थी शायद इसी वज़े से stuck हो गई है Guy को अचानक से idea है कि lift के उपर से ये exit हो सकते है हर lift में exit होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी height नहीं थी फिर वो जुक कर Jennifer को उपर की ceiling चेक करने के लिए कहता है Jennifer के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत राय किया पर खुछ भी नहीं हुआ एक घंडा बीद गया और Jennifer realize करती है कि अब उसकी flight उसने miss कर दिया वो गुसा होगे और सारी चीज़ों को गालिया देने लगके उसे ब्यास लगी थी तो गाया ने उसे अपनी bottle दिये Jennifer उसका पानी पेने से मना कर दिया पर गाया ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी wine की bottle अब तुम decide करो वो मजाग में कहता है wine की bottle open करने के लिए मेरे पास opener भी है Jennifer ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक opener दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्तिया उसने विरबानी पी लिया था वो गाये को as a gesture एक चॉकलेट दे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ वर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते हैं अब इसके बाद और चार घंडे बीट गए थे उसे पी करना था पर गाये के सामने इस तरी किसे टॉयलेट करना है उसे अजीब लगता है गाये ने फिर उसे एक बोटल दी कहा कि एक नैचरल चीज है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लगती है और फिर टॉयलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लीफ में जो ड्राइंग बनी थी उसी ड्राइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुझती है क्या तुमारी कोई भी गर्फेंड वेकरा नहीं जो तुम अगर घर पर ना हो तो पुलिस को कॉल करकर तुमारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे सप्राइज देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रेलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर वाइन की बॉटल खोल ली टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे के ड्राइंग बनाने लगते हैं गाय ने जनिफर की बहुत ही अच्छे से ड्राइंग बनाई थी है पर जनिफर उसके एक फणी से ड्राइंग बनाती है जनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो पिक्चर बनाई इसे मेरी प्रोफाइल पिक्चर रहूंगी बाते करते करते खाने पर डिसकस करने लगे तो उन्हें भुगे थे तो जनिफर ने कहा कि सब्जेक्ट हम चेंज करते हैं अलग-अलग टॉपिक पर डिसकस करते हुआ एक दुसरे के पार्टनर के साथ क्रीजी स्टोरी ये बताने लग जाते है जनिफर गहती है कि एक बार में मेरे बॉइफ्रेंड के साथ लाबररी में इंटिमेट हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गहता है कि मेरी एक कोवर कर थी हम एक बार ड्राइव पर गए थे वो ये पर इंटिमेट हुए थे ये सब बताते हुए उसे जनिफर के लिए फिलिंग्स आ गए जनिफर को भी इससे कोई भी प्रॉलम नहीं था फिरे दोनों ये ही पर इंटिमेट हो जाते है इंटिमेट होने के बाद गाई ने जनिफर से गा ये तुम्हारे प्यार में पढ़ सकता हो ये पाद जनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो इससे गहती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना चाहती थी गाई को इस बात ने बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचूत एक दूसरे से बहुत ही दूर है ये सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचानक से गाय का बिहेवियर चेंज हो गया वह उने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुमें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुमें ही देखता रहता हो वह एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जुट कहा था किसी building में accountant है उसने convince किया कि सब कुछ मैंने plan किया था वो Jennifer के साथ एक दूसरे को जानने के लिए chance चाता था वो चाता था कि Jennifer उसे पहजाने इसी वज़े सो उसने सब कुछ किया था वो बने pocket से चावी निकालता है और इस लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भूगत ना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बन कर दिया जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश कर दिया पर गाये ने उसे पकड़ लिया जेनिफर स्टगल करते हो लिफ की की को मार देती है और इस वज़े से तूट गई थी अब एक्चॉल में इस लिफ में फस ग लैंट था यहां लिव में हमारी बीष में कोय भी distraction नहीं था तो हमें एक दूसरे को जान पाए practically हमारे पूरी relationship इस lift में हो गई हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और breakup भी हो गया जैनिवर अब भी बहुत गुष्षा थी वस्ने अपने फियांसे के लिए जो गिफ ल जबलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के बॉटल से उसने चछत पर मारकर उसे खोल लिया वो जैनिफर से गहता है कि तुम मुझे सपोर्ट दो मैं उपर जा कर इस लिफ को खोल दूँगा जैनिफर उस पर बिल्लियु नी करती कहती है कि मैं उपर जाती गाई भी फिर उसे help करने के लिए मान जाता है और जेनिवर उपर आके उपर आने के बाद जेनिवर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रसी बना कर उपर वो आ जाता है जेनिफर ज़रा ज़ादा उपर चली गई थी वो डोर को पकड़नी वाली थी तब ही नीचे से गाय आया और उससे पकड़ कर फिर से लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जेनिफर होश में आ गई लिफ्ट तेहस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कुशिश की गाय को होशाने के बाद हो गयता है ये सब वक नहीं करेगा हमने बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जेनिफर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुमें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोर्ट में जुटी सावित नहीं हो सकती तुम मैटकोस ने का तुम सब कुछ अब कनफेस कर दो अगर गाय ने ऐसा नहीं किया तो जेनिफर उसे बहुत भी बुरी तरीके से हर्ट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जेनिफर फाइनल उसे पुछती है तुमने यह सब किया क्यो गाय कहता है कि मैं हर रोज तुमें देखता था तुम बहुत भी ब्यूटिफूल थी वर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हो इस वज़े से मैं कभी भी तुमें अप्रोज नहीं कर पाता मैं हमेशा से सिकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक्चुल मैं एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुमें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तब ही उसका एक्चिडन्ट हो गया उस पर चार्ज़ेस लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो 6 मन्स में वो बहार आ गया पर बहार आने के बाद उसे कोई भी काम ने मिलता था स्लोली स्लोली उसके फाइनाशल सिचुएशन खराब हो गे और उसे सिकुरिटी गार्ड का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी ओल लाइफ को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया निक्सिन में हम देखते हैं कि मैट के साथ काम करने वाला सिकुरिटी गार्ड ये अपनी गल्फरेंड को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने निवाला था पर गल्फरेंड को यहाँ लेकर आया वो रोडिस करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने कैमेरे में जैनिफर और गाय को लिफ में देखा वो जल्दी से उनकी हेल्प करने के लिए पहुश गया फ्रेंड आया और लिफ को ओपन करने की कोशिश करता है पर यह सिर्फ थोड़ी सी ओपन हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस आता है तभी गाय जैनिफर पर हमला करकर उसे बेहुश कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे हेल्प की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी बॉड़ी रख देता है जैनिफर को ले जाकर अपनी गाड़ी की ट्रंग में टाल दिया नीचे आकर उसने शावर लिया, कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने फ्रेंड की गल्फरेंड को उसने नोट डिस किया वो इसके बॉड़्फरेंड के बारे में उसे पुछती है तो गाए ने कहा कि वो तो चला गया गल्फरेंड जला सस्पिशेस होकर यहां से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार डालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो लेकर गया वो थ्रेश कैन में पेट्रोल वेकरा डाल कर जेनिफर की बॉड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंक खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गे और आगे चलीगे उसने पीछे देखा तो गाए अब भी जिन्दा था वो बहुत जादा गुसा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को इडिस बिट में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डालती है इसे के साथ ये मूवी एंड हो गए अगर आपको ये वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आते रहे दो तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूवी के साथ तब तक लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया